जीवन उत्पन्न करती Yamuna नदी अपनी दयनीय स्थिति की वजह से दिन ब दिन दम तोड़ती जा रही है। कूड़े कचरे और प्लास्टिक के ढेर से अटी हुई Yamuna नदी अब एक गंदे नाले में बदलती जा रही है और हाल ही में Yamuna में अमोनिया की मात्रा और भी बढ़ जाने के कारण दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी की सप्लाई भी अब कम कर दी गई है। इसे दिल्ली वालों को कुछ दिन जल संकट का सामना भी करना पड़ सकता है। Yamuna नदी के पानी में अमोनिया के स्तर की मात्रा बढ़ने की वजह से चंद्रावल, वजीराबाद और ओखला के वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स प्रभावित हुए हैं। इन प्लांट्स से नई दिल्ली पालिका परिषद समेत दक्षिण दिल्ली, दिल्ली कैंट समेत सेंट्रल और वेस्टर्न दिल्ली में पानी की सप्लाई की जाती है। इसलिए इन प्लांट से बाईस नवंबर से ही पानी की सप्लाई प्रभावित हो गई है और आशंका ये जताई जा रही है कि तेईस नवंबर को भी इसका असर बना रह सकता है। Paryavaran संरक्षण मंच के अध्यक्ष राकेश भास्कर ने भी पानी के संरक्षण के लिए जनता से अपील की।
टैप खोल देते तो अब मुंह धो ब्रश कर रहे हैं, दातुन कर, टैप को खोल दिए पानी गिर रहा है। नहीं मालूम था कि पानी का महत्व क्या है जीवन में। हम सेविंग कर रहे हैं, टैप खोल देते थे, नहीं मालूम था कि इसका क्या महत्व है। लेकिन जब हम लोग इसको समझे, उसमें हम कमी करें, उसको अवेयरनेस माने लोग को जागरूक करने की ज़रूरत है।
बोर्ड ने भी आम जनता से अपील की है कि वे अपनी आवश्यकता अनुसार पानी भरकर रखें। Paryavaran Post के माध्यम से हम जनता से यही कहना चाहेंगे कि पानी बहुमूल्य है, इसका संरक्षण करें, बर्बाद होने से बचाएं और ज़रूरत के मुताबिक ही इसका इस्तेमाल करें। Subscribe करें Paryavaran Post.